हलो बच्चों वेलकम टू मैदू हब ठीक है आज हम डिसकस करेंगे लॉज और मोशन के छोटा सा पार्ट है नूटन थर्ड लॉग है ना कहने को तो बहुत इजी लगता है लेकिन बड़ा ट्रिकी सा टॉपिक है और उसमें आप अगर मैं आप से पूछों कि लोगी नूटन थर्ड लॉग क्या है तो आप बोलोगे एक्शन एंड एक्शन एक्शन इक्वल एंड अपोजिट लेकिन बात यहां खतम नहीं हो जाती यह बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है और इसको हम समझेंगे कि इसके अंदर डैप्थ क्य है बेसिकली तो हम स्टार्ट करते हैं देखिए लाउज ओफ मोशन लाउज ओफ मोशन और हमारा आज का डिसकेशन है नूटन थर्ड लॉग नूटन थर्ड लॉग नूटन थर्ड लॉग अफ मोशन हर बच्चे को याद होता है एवरी एक्शन है इक्वल एंड इक्वल एंड अपोजिट अपोजिट रियक्शन ओके अगर आपने ये स्टेट्मेंट याद कर रखा है तो ये तो शूर है कि आपसे नुमेरिकल सॉल नहीं हो सकते ठीक है नुमेरिकल में हम इस रूल को कैसे लगाते हैं उसके लिए हमें इसके आगे कुछ और चीजों को आड ओन करना पड़ेगा तो मैं यहाँ पे इस तरीके से ब्लैंक छोड़ता हूँ ठीक है आज हम देखेंगे कि इस ब्लैंक में क्या आएगा और हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं न्यूटन थर्ड लाग को है ना तो हम बोलते हैं every action is equal and opposite reaction ओके चलिए इसको example से समझते हैं example से समझना असान होगा देखें example देखते हैं जैसे example के लिए मैं थोड़ा सा एक known force लेता हूँ आपने gravitational force पढ़ा ओके gravitational force gravitational force तो gravitational force दो masses के बीच में लगता है तो एक मास हमने यह ले लिया M1 और एक मास हमने यह ले लिया M2 example के तोर पर हम ले लेते हैं एक आर्थ है एक हमारा moon है है इनके बीच में कुछ distance है particular distance इनके बीच का distance हम mark कर देते हैं that particular distance is r यह हमारा r distance है अब आप यह देखो कि अगर हमने जैसे example लिया यह अर्थ है हमारा और यह moon है तो earth moon को खीच रहा है जिसकी वज़ा से वो circular orbit में घूम रहा है और moon आर्थ को खीच रहा है तो अगर मैं यहाँ पर forces represent करूँ तो मैं इस तरीके से forces represent करूँगा यहाँ पर मैं यह color different ले लेता हूँ forces को represent करने के लिए तो मैंने बोला कि एक force इस पे लगेगी इस तरीके से यानि कि यह जो है वो moon का gravitational pull है अर्थ पर है ना अब इधर से देखते हैं देखो change करते हैं situation यह हमने इधर से ले लिया ओके हमने इधर से लिया और यह जो pull है यह है moon पर earth का है ना तो अब इसको हम represent क्या क्या बोलें जैसे यह हमने बोला कि यह f12 है यानि कि यह mass 1 पे लग रही है due to 2 और यह है f21 उसको नाम देते हैं मैं बोलूँगा कि f12 जो है उसको क्या नाम दिया जाएगा force on mass 1 f12 force on mass m1 due to m2 due to mass m2 mass m2 की वज़ा से m1 पर क्या force लग रही है उसको हमने 1 2 बोला इसी तरीके से f21 है force on mass m2 due to m1 है ना m1 की वज़ा से कितना लग रहा है अब ज़र इसकी value की बात करते हैं फार्मुला आपको याद है फार्मुला आपने पड़ा f is equal to g gravitational constant m1 m2 by r square तो क्या यह दोनों forces बराबन है और यह बोलूँगा कि f12 का magnitude और f21 का magnitude equal है ओके यह हो गया आपके पास gm1 m2 by r square ठीक है एवरी action is equal and opposite reaction अच्छा यह इसका direction और इसका direction एक दूसरे क्या पोज़िव्य है देखो आप इधर से देखो तो यह इधर attract हो रहा है और यह इधर से attract हो रहा है तो अगर मैं इसको vector form में लिखूं तो I will write minus लिख दिया ठीक है यह हमने minus लिख दिया ओके तो इनका magnitude भी बराबर है इनका direction भी अपोज़िट है every action is equal and opposite the action क्या यह same object पर act कर रहे है यह different object पर यह notice करने माला point है अगर आप देखें कि जो F12 का जो tail है वो M1 पर है इसका मतला यह किस mass पर act कर रहा है M1 पर act कर रहा है F21 को देखें तो उसका tail कहाँ पर है F21 पर तो एक जो important point यहाँ पर निकलके आया वो यह है कि F12 acting on M1 and F21 acting on M2 acting on M2 ओके देखें acting on M2 इसका मतलब क्या है कि जो important point है action and reaction pair में वो है कि action and reaction pair are equal opposite and they act on different object वो कभी एक object पर act नहीं करते जब तक ये वाला point satisfy नहीं होता दो forces से जब तक ये वाला point हमारा satisfy नहीं होता दो forces से तब तक हम उसको action and reaction pair बोली नहीं सकते किसी भी condition में ओके तो देखें अगर मैं आब इसके साथ point लिखूँ तो action and reaction pair के साथ क्या point मुझे लिखने चाहिए देखें मैं लिखता हूँ आप लोग भी लिखें एक्शन एंड रिएक्शन पियर एक्शन एंड रिएक्शन पियर ओके एक्शन एंड रिएक्शन पियर पैला point action and reaction pair are equal in magnitude है ना उनका magnitude बराबर होगा ओके इसी तरीके से दूसरा point action and reaction pair opposite होंगे direction action and reaction pair are are opposite in direction forces है ठीक है तो opposite in direction सिर्फ इससे ही यह confirm नहीं हो जाता कि कोई भी दो forces action and reaction pair होंगे इस अगला point है उसे भी आपको देखना पड़ेगा वो point है action and reaction pair action and reaction pair acts on different object reaction pair acts on different object यह बहुत important point है acts on different object ठीक है यह आपको हमेशा check करना पड़ेगा क्या वो same object पैक्ट कर रहे हैं या different object pack कर रहे हैं तो मैं इसे star mark कर रहा हूँ ठीक है इसी से relevant point बन जाते हैं कि they never cancel each other है ना इसी को हम phrase कर सकते they never cancel each other क्यूंकि बेटा अलग-अलग object pack कर रहे हैं तो वो कभी भी एक दूसरे को cancel they never cancel each other वो कभी भी एक दूसरे को कैंसिल नहीं करते हैं जैसे मैं आपको एक छोटा से एक्जांपल से समझाता हूँ और आपको रिकोगनाईज करना है क्या वो एक्षिन एंड रियक्षिन पियर है या नहीं ओके चलिए एक शेप ले लेते हैं कि यह हमने एक ब्लॉक ले लिया इसका मगनिट्व लिख दिया मैंने 10 निूटन इसका भी मेंगनिट्व ने 10 निूटन लिखा अब चलो इनके बारे में लिखते हैं F12 and F21, यह F2 या F1, जो है, are equal, are equal in magnitude, okay, magnitude में परावर है, तो पहले point को satisfy कर रहे हैं, यह soft course करने मैंने checklist बना लिया, हाँ, यह equal है, दिख रहे हैं बिल्कुल, okay, दूसरा point, F1 का direction, equal and opposite है, ठीक है, इसको हम देखते हैं, देखिए, यहाँ पर अगर हम बनाएंगे, तो इनका direction opposite है, जैसे मालों अगर यह x axis है, तो F1 का direction है, हमारे पास 10i cap, okay, और F2 का हमारे पास direction है, minus 10i cap, तो they are equal, है न, यह वाला point भी है, opposite in direction, दूसरा point हो गया, opposite in direction, opposite in direction, तो अभी तक आप क्या करते थे, आपने यह दो point देखे और आपने बोल दिया कि F1 2 और F2 1 action and reaction प्यार है, बट यह ही आप गलती कर गए, आप ध्यान से देखो, कि इस force का जो application point है, और इस force का जो application point है, वो same object पर है, अलग तो नहीं है, यह तो यह block ही, it is on same object, तो यह वाला जो point है, जिसके मैंने star mark किया है, वो satisfy नहीं हो रहा, action and reaction प्यार act on different object, लेकिन यहाँ क्या point बनेगा, F1 vector and F2 vector are acting on same block, are acting on same block, same block प्यार कर रहे हैं, इसका मतलब यह action and reaction प्यार नहीं है, क्योंकि यह तीसरे वाले test को पास नहीं कर रहे हैं, यानिका action and reaction प्यार आपको जभी भी decide करना है, आपको यह 3 test कराने हैं, उस force के साथ, क्या वो equal है, magnitude में देख लेना है, क्या वो opposite है, यह भी देख लेना है, फिर यह सबसे important देखना है, क्या वो same object पर act कर रहे हैं, या different object पर act कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पर यह जो वाली दिये दो force हैं, यह fail हो गए इस test में, मैं लिख रहा हूँ, F1 vector and F2 vector are not action and reaction pair, are not action and reaction pair, action and reaction pair, very important point, कि यह action and reaction pair नहीं है, क्योंकि यह तीसर वाले point को satisfy, नहीं कर रहें, तो हमेशा हमें यह देखना होगा, इन तीन point को check करना होगा, अच्छा मैंने यहाँ पर ही देखो, यह भी लिखा है, they never cancel each other, but यहाँ पर देखो, अगर मैं आप से पूछो, block के ओपर net force क्या है, तो यहाँ पर मैं आप से पूछो, simply what is the net force on block, what is 10i cap, यह है minus 10i cap, और आप बुलनोगे 0, तो यह तो cancel हो गए, लेकिन action and action pair कभी cancel होते ही नहीं है, तो यह वाला point भी satisfy नहीं हो रहा, तो यह fundamental point है, अगर आप दो forces को decide करना चाते हो, कि वो action and action pair है, फर्दर हम कुछ और example discuss करेंगे, जिसमें हम देखेंगे, तबार हम test करेंगे कि दो forces हमें दे रखेंगे, क्या वो action and action pair है या नहीं, देखें, next slide पर जाते है, एक बहुत common सी situation है, जो बहुत पजल करती है students को, यह आपने सभी नहीं बनाया है, यह FBD, free body diagram, यह block है, यह ground है, ठीक है, यह block है, मैं चाहता हूँ कि आप इसका FBD बने, ठीक है, तो मैं FBD बनाता हूँ, आप लोगों के लिए, मैं block का FBD बनाता हूँ, FBD of block, free body diagram of block, देखें, बनाने स्टार्ट करते हैं, यह block है, आपने बोला, सर इसका weight, नीचे act करेगा, normal reaction on block, due to ground, तो मैं इसको लिख देता हूँ, it's a normal reaction, normal reaction on block, on block, due to ground, ground की बज़ा से, ठीक है, अब मालेज़ आपको एक ऐसी situation दे दी, और मैंने आप से question पूछा, क्या NBG और MG, action and reaction pair है, अब आप यह मानों कि 99% बच्चे इसको बोलता है, NBG and MG are, action and reaction pair, क्योंकि वो क्या गलती करते हैं, वो सिर्थ दो test, दो point को check करते हैं, they are equal, they are opposite, क्योंकि उन्होंने तो हमेशा यह लिखा है, उन्होंने लिखा, sir, NBG minus MG is equal to 0, NBG is equal to MG, ठीक है, उन्होंने यह देख लि लेकिन यह action and reaction pair नहीं होंगे, क्योंकि यह तीसरे वाले point को satisfy नहीं कर रहे हैं, आप देखिए, इन का इस arrow का point और इस arrow का initial point किस पर है, same object पर है, किस पर है, same object पर, तो conclusion क्या निखला, NBG and MG are not action and reaction pair, are not action and reaction pair, action and reaction pair, नहीं है यह action and reaction pair, क्योंकि यह एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, cancel कर रहे हैं, तो फिर हम नहीं यह चीज़ क्यों लिखे, 0, क्योंकि यह block rest में है, क्यों लिखे, because block is at rest, because block is at rest, चलतो रहीं नहीं रहा वो, at rest, और जाओ अगर कोई चीज़ rest पर है, तो इसमें net force क्या हो जाएगी 0, इसलिए हमने यह equation लिखे, और इससे यह result आया, तो हम इसमें trap हो गए, हमने यह देखा, और हमने पूरी information नहीं थी, तो trap हो गए, हमने बोल दिया, action and reaction pair है, action, reaction, pair, acts on different objects, जब तक यह point satisfy नहीं होगा, जब तक कोई दो forces, action and reaction pair नहीं हो सकती, चलिए back to the slide, एक situation होगी, अब अगर ऐसा है, तो इनके action and reaction pair भी होने चाहिए, तो अभी, अब मैं बनाओंगा, FBD of block and FBD of ground, तो नहीं मनाता हूँ, FBD of block, देखे, FBD of block and FBD of ground, free body diagram of ground, देखे, तो block का FBD तो MGA downward हो गया, यह हमारा normal reaction हो गया and block on ground, okay, ground में क्या होगा, कि यह basically contact force है, ना, normal reaction, एक contact force होता है, molecular interaction की बज़ा से लगता है, तो इससा contact force, तो इस पर यह वाली force लग रही होगी, NGB, यानि कि normal reaction on ground, normal reaction on ground, reaction on ground, due to block, due to block, block की बज़ा से, ओके, अब मैं आप से पूछूँ, क्या यह NBG और NGB action and reaction pair है, यह वाला और यह वाला, क्या यह action and reaction pair है, देखो, NBG और NGB का magnitude same, ठीक है, इनका magnitude NBG is equal to NGB, magnitude same है, direction, देख लीज़े, opposite है या same है, दिख रहा है आपको, NBG अगर vector form में लिखता हूँ, तो इसका direction opposite है, क्या के same object पे act कर रहे हैं, different object पे act कर रहे हैं, NBG is acting on block, and NGB is acting on ground, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, देखिए, NBG acting on block, acting on block, है न, और NGB acting on ground, तीसरे point को satisfy कर दिया, अगर तीसरे point को satisfy कर दिया, तो यह action and reaction pair हमारे हो जाएंगे, acting on ground, ground पे act कर रहा है, तो मैं conclusion निकाल सकता हूँ, पहला point satisfy है, दूसरा point satisfy है, तीसरा point satisfy, मैं बोल सकता हूँ, NGB and NBG are, are action and reaction pair, क्या है बिटा, यह action and reaction pair है, तो conclusion यह है, तीन point satisfy होने चाहिए, revise करते हैं, recall करते हैं, इकवल होने चाहिए, opposite होने चाहिए, और एक last point जरूर चेक करना है, different object पे act करने, ओके, goodbye, take care.